Hello, hello, good afternoon. मैं प्रोफे नमस्कार, मैं professor Sunita Mishra, dean school for home science, Babasaheb Bhimrao Ambedkar university, central university Lucknow. और आज जो है लेक्चर सीरीज़ के अंतर्गत they are giving, I am going to give you topic dietary management to boost your immunity, uh, during COVID. So before starting my lecture series, I must thanks to our own, uh, Vice Chancellor, uh, BBU Vice Chancellor Professor Sanjay Singh ji, and, uh, social media के charge Professor Govind Pandey ji, Doctor Alka, to give me this platform to discuss everything regarding this dietary management. So, uh, आप लोग को पता होगा, uh, कि जो ये जो फूड का जो, uh, रहता है उसी में बहुत सारे चीज़ है जो कि हमारा, uh, के ये में हम नहीं है। तो इसमें, uh, इसको ठीक से करने के लिए we should have certain things. For example food choices हमारा कैसे होना चाहिए। तो इसी में, इसी के अंतर्गत मैंने आपको कुछ बताने वाली हूँ। ये जैसे कि फूड का इम्यूनिटी और ये ठीक करने के लिए हमको बहुत सारे विषय पर देना है। सो, ये है दो पैंडेमिक कोविड जो है वो मेड पीपल इंक्रीजिंग, uh, इनसिक्योर उनका लाइफ को, क्योंकि वो जो है गु-, अ, उसके लिए हम लोग को good hygiene, healthy nutrition to improve the immunity and to keep the, uh, all the other viral inf-, viral infection, to keep everything in a very communicable way. हम लोग को ये देखना पड़ेगा कि हम क्या-क्या भोजन खाएँ और क्या ना खाएँ। सो, ये कि इसके अंतर्गत हमारा जो भोजन हम लोग लेंगे उसी के अंतर्गत, अ, मेन है हम लोग को कुछ जैसे कि फैट विटामिन्स, अ, जो है, अ, फैट सॉल्युबल विटामिन्स को ज़्यादा हम लोग को खाना चाहिए, जैसे कि A D, A E D and also vitamin C. तो ये good nutrition is very important because during and after the infection also उसी में हमारा बॉडी को ये मेंटेन करने के लिए, क्योंकि वाइल नो फूड्स और डाइटरी सप्लीमेंट्स ऐसे डायरेक्टली कोविड के लिए नहीं निकला है, लेकिन prevention is always better than cure. So to prevent the food, it is always uh, have a good maintaining a healthy diet is very important to support our strong immunity system. तो food that helps to boost immunity, हमारा जो बूस्ट करता है फूड, उसमें बहुत हर्ब्स तो है, लेकिन गार्लिक है, बासिल लीव्स है जो कि तुलसी पत्ता, ब्लैक क्यूमिन सीड है, उसमें बहुत सारे सब्जियां हैं, बट उसमें हमारा प्रोबायोटिक प्रीबायोटिक फूड, कर्ड है, योगर्ट है और फर्मेंटेड फूड, वो बहुत अच्छा माना जाता है because they are excellent sources to rejuvenate the composition of gut bacteria. Gut bacteria जो होती है उसी को भी rejuvenate करने के साथ साथ, and which is very important for nutrients absorption also, and uh, um, जैसे गट बैक्टीरिया को देने के लिए, and they provide immunity supplements. तो जो इम्यूनिटी सप्लीमेंट्स हम लोग का और कुछ फूड देती है, उसमें जिंजर is there, gooseberry जो कि आंवला है, वो भी उसको भी माना जाता है बहुत अच्छा, टर्मरिक वो भी एंटी कैंसरस, वो उसको भी बहुत अच्छा माना जाता है। और Covid nineteen immune system booster में विटामिन सी, जितने टाइप का विटामिन सी, जैसे संतरा हमारा हुआ, नींबू हुआ, और जिंक, आयरन, विटामिन ई, ये सब हमारा भोजन में लेना चाहिए। उसके साथ साथ सम ट्रेडिशनल फूड और वी और हर्ब्स भी, वो भी बहुत अच्छा काम करता है। जैसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ, एक जो है हमारा जो मील कंपोजिशन, जो भी चीज़ हम लोग खाते हैं, भारतीय हमारा फूड टेकिंग में तीन बार हम लोग मील्स लेते हैं। That is in the morning breakfast, फिर लंच लेते हैं, फिर जो है दोपहर के भोजन, फिर हम लोग लेते हैं जो है रात्रि भोजन। तो ये जो है सभी का इसमें भी टाइम फिक्स कर देना चाहिए। तो वो टाइम में हम लोग को जैसे कि सुबह के नाश्ता, वो टाइम फिक्स्ड है सेवन थर्टी से नौ के बीच, नौ नौ बजे के बाद नाश्ता नहीं लेना चाहिए। दोपहर का खाना वो भी बारह से डेढ़ के बीच, वन थर्टी तक ले सकते हैं। और रात्रि भोजन कभी भी आठ बजे के बाद लेना नहीं चाहिए भोजन, नहीं तो मत खाइए, पानी पी के भी सो जाइए, बट वो भोजन नहीं लेना चाहिए। और जो हमारा जो भारतीय प्लेट जो होती है उसमें मोस्टली we take जो मील में सभी हम लोग लेते हैं, जैसे कि हमारा रहेगा आ, उसी में डिफरेंट टाइप का वो चावल, दाल, सब्जी, रोटी, उसके साथ साथ हम लोग का हरे पत्तेदार सब्जियाँ और उस ये भी रहता है। और कुछ तो रहता है हमारा फूड ग्रुप्स, हर सलाद रहता है, रायता रहता है। फूड ग्रुप्स में जैसे चार मेजर फूड ग्रुप्स होती है, जो है that is cereal. Cereal में हमारा गेहूँ, चावल, मेज़, माड़ुआ आटा सब कुछ आएगा सीरियल में। देन वेजिटेबल्स, वेजिटेबल्स में ग्रीन लीफी वेजिटेबल भी आती है, नॉर्मल वेजिटेबल आती है, जो भी सब साग सब्जियां सब भी आएगा। फ्रूट्स रहता है, देन मिलेट्स और कुछ सुपर फूड्स भी रहता है। ये जो सुपर फूड्स का हम लोग का ये है nuts and oil. Super foods में जैसे कि हम लोग ले लिए कोई नट्स, वॉलनट लिए, ये अनार ये लिए, हमारा पंपकिन सीड, हमारा सूरजमुखी का वो लिए, फिर हम लोग चिया सीड लिए, जो कि अच्छा नट्स, वो सब सुपर चीज़ होती है, तो उसको सुपर फूड्स ही कहा जाता है। उसको करके हमारा ये जो चीज़ अभी हमारा एक बड़ी चीज़ है, हमारा विटामिन ई भी हम लोग को लेना चाहिए, बीटा कैरोटीन वो भी फूड में लेना चाहिए। उसके साथ साथ बीटा कैरोटीन के साथ साथ हमारे जितने टाइप का न्यूट्रिएंट सप्लीमेंट्स है, जैसे कि जिंक है, सिलेरियम है, vitamin C, B complex vitamin, ये सभी को भी लेना चाहिए। और उसी के साथ साथ नाउ मैं अभी आऊँगी व्हाट इज़ लॉकडाउन और कोविड नाइन्टीन में हम लोग का इम्यूनिटी बूस्टर क्या है। लॉकडाउन मतलब is a it is a emergency measure और और a condition in which people are temporarily prevented from entering और लीविंग ए रेस्ट्रिक्टेड एरिया और building. It can be house, it can be institute और हॉस्टल, कुछ भी। वो थ्रेट ऑफ डेंजर के लिए हम लोग वो रहेंगे घर के अंदर, to so that stay home stay safe. और जो भी हमारा ये जो एसेंशियल सर्विसेज लॉकडाउन के द्वारा खाली खुला रहता है, जैसे कि हमारा लॉकडाउन के द्वारा एसेंशियल सर्विसेज है ग्रॉसरी स्टोर, हमारा फार्मेसी दुकान, ड्रग्स दुकान और बैंक, सब ये सब खुला रहता है। और लॉकडाउन पीरियड में ये जो हुआ दो हज़ार उन्नीस बीस में corona virus pandemic, the term lockdown was used for action related to mass quarantine, जो कि हम लोग घर में रहेंगे and limit our movement so that any type of activities in a community while allowing Most of the organisation functions जो भी करेंगे हम लोग का एक्टिविटी और वो उसको लिमिटेड करके हमको ये देना चाहिए। उसके साथ साथ हमारा कुछ मेजर्स है, जैसे कि ये फूड में भी हम ले रही हैं, उसी में भी कुछ बूस्ट इम्यूनिटी फूड जो है उसमें हम लोग को तीन कैटेगराइज, एक है बिवरेजेस, एक है फूड और कुछ स्पाइसेस भी हम लोग लेंगे। तो जो बिवरेजेस और पानी में ड्रिंक वार्म वाटर, खूब सारे वो वार्म वाटर पीना चाहिए थ्रू आउट द डे, पूरा पीना चाहिए। और डेली जो है भोजन में हमारा नॉर्मल डाइट और वेगन डाइट को ही लेना चाहिए। मैं आपको clearly what is vegan diet भी मैं आपको पूरा बताऊंगी। देन उसी के बाद वो जो रहेगा स्पाइसेस और टर्मरिक सीड जो यूज़ करते हैं उसमें हम लोग का क्या क्या टर्मरिक, क्यूमिन, कोरिएंडर, गार्लिक, ये सब बहुत अच्छा अल्कलिन जो पेय पदार्थ वो सब हम लोग को लेना चाहिए। और अभी जो है हमारा what is the role of specific जो nutrients during maintaining the optimal immune system of our body, उसमें vitamins like A, D, E और के हम लोग उसमें ले सकते हैं, विटामिन सी ले सकते हैं, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ले सकते हैं, जिंक ले सकते हैं, सिलेरियम ले सकते हैं, एंटीऑक्सीडेंट ले सकते हैं, सो that वो जो हमारा ऑक्सीडेटिव स्ट्रेसेस होती है वो हम इसको दूर कर सकते हैं। और एक बैलेंस डाइट लेना चाहिए। Balance diet means it is a diet which is balance both in quality and quantity. Quality में भी हमारा जो है जो चीज़ जैसे छः हमारा न्यूट्रिएंट्स है, प्रोटीन, कार्बोज, वसा, खनिज लवण, जल और हमारा जो है सनशाइन एंड ये जो पांच चीज़ें उसी को छोड़ के भी हमारा बैलेंस डाइट में क्वांटिटी वाइज भी ठीक से होना चाहिए। और डाइट में हम लोग वेगन डाइट लेना चाहिए। वेगन डाइट क्या है ना, vegan diet is a diet which is uh, always vegetable. A vegan diet always contain, uh, diet contains vegetable, contains only plant, कोई भी प्लांट प्रोडक्ट जैसे कि हमारा grains, nuts, fruits, foods made from plant, सभी प्लांट्स का जो प्रोडक्ट है उसको वेगन डाइट कहते हैं। उसमें चार चीज़ें हम लोग यूज़ करते हैं, वो बॉडी को देता है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स और हमारा जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स वो हम हमारा बॉडी को मिनरल्स देती है। तो ये सब देता चाहिए। और वेगन डाइट में हम लोग डायरी प्रोडक्ट, एनिमल प्रोटीन वो कुछ भी यूज़ नहीं करते। और ये जो इन्फेक्शन चीज़ में वेगन डाइट ही अच्छा है। उसके बाद दो महीना हम लोग without any type of nonveg खा के वेगन डाइट में रहना चाहिए, क्योंकि इन्फेक्शन का खतरा नॉनवेज में ज़्यादा, क्योंकि नॉनवेज फूड में पेरिशेबल गुड्स है, बहुत उसमें बैक्टीरिया, बहुत सारे उसमें मोल्ड्स, फंजाई सब आ जाते हैं। तो उसमें वेगन प्रोटीन डाइट होना चाहिए। और ये जो वेगन प्रोटीन डाइट रहेगा भी, डाइट और लाइफस्टाइल टू हमारा जो डाइट में मोस्टली प्रोटीन रिच फूड में हमारा पनीर आएगा, काला चना आएगा, दाल दलें आएंगे, सभी टाइप का दाल, सोयाबीन आएगा, दही आएगा, मिल्क आएगा, सोया प्रोटीन आएगा, सोया टोफू आ जाएगा, nuts and seed like almonds, pumpkin seed, walnut, flax seed, ये सब आएगा। उसको छोड़ के भी हमारा जितने सारे भी वालनट है, ये जो भी चीज़ बहुत अच्छा अच्छा चीज़ है वो सब आ जाता है। एंड uh, हमारा डाइट एंड लाइफस्टाइल को और भी अच्छा करने के लिए कोविड को दूर, पूरा गो कोविड गो उसको कहने के लिए हमारा एक सुबह का जो शुरू करेंगे, जो दिनचर्या हमारा सुबह का जो कोई भी चीज़ हम लोग सुबह लेते हैं वो एक डिटॉक्स डाइट लेना चाहिए। What is that detox drink? Detox जो है वो डिटॉक्सिफिकेशन, बॉडी का जो टॉक्सिक पाया जाता है जो उसको साफ करने के लिए हम लोग एक ड्रिंक सुबह टाइम दो बार भी आप ले सकते हैं डिटॉक्स डाइट में। उसमें एक कप पानी ले लीजिए, आधा चम्मच उसमें टर्मरिक पड़ेगा, पाँच से दस पीसेस उसमें क्लोव्स जो कि लौंग कहा जाता है, दस लीव्स तुलसी पत्ता, ड्राई जिंजर सूखा जो सौंठ जिसको कहते हैं, और उसके साथ वो गिलोही भी रहता है। ये मैंने आज ये डिटॉक्स डाइट भी आपको दिखाने लाई हूँ। These are the detox diet. ये है डिटॉक्स डाइट हमारा, इसमें सब है। ये अदरक है, ये है टर्मरिक जो कि ये रहा, ये क्लोव्स, लौंग, दालचीनी, तुलसी पत्ता। These are the detox diet. और उसके साथ साथ हमारा ये डिटॉक्स डाइट एक मॉर्निंग में एक कप पानी में 20 मिनट बॉयल करके गिलोय भी इसमें डाल सकते हैं, पी लेना चाहिए, आधा कप हो जाएगा। Then बारह बजे और एक डिटॉक्स डाइट जिसमें कि आप करेला, छोटा सा करेला, नीम का पाँच से दस पत्ता, एक टमाटर, उसको मिला के जूस टाइप का बना के वो भी डिटॉक्स डाइट। तो बॉडी का जो गंदगी अंत ये का वो साफ हो जाती है। और उसके साथ साथ डाइट और लाइफस्टाइल भी हमारा ये जो चेंज करने के लिए बॉयल वाटर हम लोग को लेना चाहिए, वो भी मिनिमम दो से तीन बार तक मिक्सचर ऑफ वाटर और लेमन, ये दोनों को मिला के बॉयल वाटर ये लेना चाहिए, सो that our body, हमारा जो ये है वो हाइड्रेट रहेगा, आर्द्रता बनी रहेगा शरीर में और बॉडी अल्कलिन रहेगा। उसको छोड़ के सूप पीना चाहिए, ग्रीन टी, काढ़ा, ये सब खूब लेना चाहिए, लॉट्स ऑफ ये सब लेना चाहिए। उसको छोड़ के भी हमारा जो है सीजनल फ्रूट और वेजिटेबल्स वो भी हमारा इम्यूनिटी को बढ़ाता है, मिनरल्स देता है बॉडी को, और सीजनल फ्रूट्स भी विटामिन सी देता है, रोग प्रतिरोधक शक्ति को ये भी अच्छा कर लेता है, वो इन्फेक्शन नहीं जमने नहीं देगा। एंड उसके लिए हम लोग को जो लेना चाहिए फ्रूट्स वो वाटरमेलन, ऑरेंज, ऑरेंज देना चाहिए, विटामिन सी, पाइनएप्पल और कीवी, पपैया, ये जो है सबसे बेस्ट। पपीता लेना चाहिए ये, क्योंकि ये सभी में 12 पॉइंट अबव अल्कलिन ये फ्रूट्स माना जाता है और कोविड नाइन्टीन के लिए ये बहुत अच्छा है। विटामिन सी के साथ साथ इसका अल्कलिन होने के नाते लेमन, ऑरेंजेस, पाइनएप्पल में 12.7, लेमन में भी है 9.9 और गार्लिक में जो है सबसे ज़्यादा 13.7, ये सब पाया जाता है। उसी को चा ये सब सीजनल भी होती है। और watermelon is also very nice. उसको छोड़ के हमारा जो फ्रूट्स जो लेना नहीं चाहिए वो है गुआवा, जो कि पोम्स उसमें हो रहता है, और बनाना, बनाना को भी अवॉइड करना चाहिए क्योंकि इन्फेक्शन उसी से भी वो ठंडा और कफ एंड लंग्स में ये जो है ज़्यादा ख़राब करती है। और उसको वेजिटेबल्स भी हम लोग जो लेंगे उसी में भी स्पिनाच, ग्रीन लीफी वेजिटेबल, हम लोग पुदीना ले सकते हैं। हमारा सीजनल वेजिटेबल जितना है वो चुकंदर आप ले सकते हैं, नींबू ले सकते हैं, टमाटर ले सकते हैं, पुदीना ले सकते हैं, आम, कच्चा आम पुदीना का चटनी बना के बहुत अच्छा होता है। एंड एक चीज़ है, ये आप हंसेंगे, मोरिंगा ये है जो है मोरिंगा जो सेजन, सेजन का फली है, सेजन का फली, सेजन का साग बहुत अच्छा होता है, चुकंदर, ये सब चीज़ बहुत बढ़िया। एंड टमाटोज़, टमाटोज़ में भी लाइकोपेन पाया जाता है, तो इसको भी हम लोग विटामिन सी, लाइकोपेन सब कुछ है, विटामिन ए है, तो इसको भी लेना चाहिए ज़्यादा। और उसको छोड़ के प्याज भी लेना चाहिए। प्याज में जो है हमारा क्यूरेसिटिन होती है, क्यूरेसिटिन भी वो ये जो है शरीर का उसके ये भी पुदीना ये भी चुकंदर है, सब कुछ ये चीज़ जो है उसके साथ साथ कच्चा केला, ये आयरन में भरपूर एंड उसको भी खाने में, और ये सभी के घर में, गांव में भी मिल जाएगा, शहर में, बहुत ऐसे नहीं है कि उसके लिए, और सीजनल भी है। इसको छोड़ के हमारा सब इम्पोर्टेंट कुछ गाइडलाइन है, जैसे कि कोविड नाइन्टीन में जैसे हम लोग consumption of highly process food, इसको हम लोग प्रोसेस फूड को ज़्यादा लेना नहीं चाहिए और अवॉइड करना चाहिए फ्रूट जूस और बिवरेजेस जो है पेय पदार्थ, जैसे कि कार्बोनेटेड बिवरेजेस, जो कि कार्बोनेटेड बिवरेजेस रहता है उसमें फैट, सॉल्ट, शुगर बहुत उसका मात्रा ज़्यादा रहता है और with poor nutrients. So why to take carbonated जो कोल्ड ड्रिंक्स हुआ, तो राम बाबा भी कहे हैं कि वो that is a toilet cleaner, exactly no nutrients, खाली उसमें जो है बॉडी को टॉक्सिक देगा, फुलाएगा, मोटापा करेगा। सो वेरी पुअर न्यूट्रिएंट्स उसमें, तो उसको वर्जित करना चाहिए। और हमारा जो कंजप्शन में एग, मीट, पोल्ट्री वो लेना नहीं चाहिए, बहुत रिस्क होता है। But if it is hygienically आप कहाँ से आपको मिल जा रहा है, you can take it, because FSSAI, F S S A I, food safety and authority of India, उसके द्वारा कुछ मॉडरेशन करके कौन सा भोज्य पदार्थ हम खा सकते हैं कौन सा नहीं, उसमें वो दिया गया है। हमारा यहाँ पे BIS, bureau of Indian standard, जो कि फूड सेफ्टी के सभी में ये रहता है। अमेरिका में F D A, food and drugs act, F D A करके, और तो सभी इंडियन में हमारा जैसे भी हमारा कोई भी चीज़ फैट ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, सॉल्ट और शुगर बहुत ही कम मात्रा में, एंड uh, आपका हमेशा बॉडी को जो है हाइड्रेट करके ही रखना चाहिए। और उसके साथ साथ हाइड एडिक्वेट वाटर हम लोग को जैसे कि बहुत सारे इंटेक गुड इम्यून सिस्टम के लिए हमेशा बॉडी में इंटेक बढ़ाना चाहिए। और उसके साथ साथ कि ये हाइड्रेट के साथ साथ हमारा जो गार्गल करना चाहिए बॉडी में, खान पीन के साथ साथ वार्म वाटर में तीन से चार बार ल्यूकवार्म वाटर में गार्गल करना चाहिए, स्टीम रेगुलरली लेना चाहिए सो that lungs clean रहेगा। उसको छोड़ के ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, जो कि हमको ढाई लीटर तक आना पानी पीना चाहिए। खाली पानी नहीं, चाय, ग्रीन टी, सूप, काढ़ा, हॉट जीरा पाउडर, जीरा को डाल के वो पानी बहुत अच्छा होता है। हॉट हनी जो कि वो शहद डाल के बिवरेजेस खाना चाहिए सो that ये सब भोजन लेने से बाद वो बॉडी को हाइड्रेट करेगा। इसको छोड़ के ऑलवेज खूब हँसी मजाक और हैप्पी रहना चाहिए। Happiness is also a very great way to fight the disease. ये एक अच्छी चीज़ है। एंड उसको ये करके हमारा जो दिनचर्या, हमारा डेली रूटीन में हमको मेडिटेशन, योगा, ये दोनों भी बहुत बहुत ये रखता है, लंग्स क्लीन रखता है, बॉडी को बैलेंस रखता है, मोटापा होने नहीं देता है। सभी जितना डिजीज़, डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन, कार्डियोवास्कुलर डिजीज़, सभी एक दूसरे से सब जुड़े हैं। इनको भी they use control, yoga, meditation और सांस क्रिया जो है, श्वास क्रिया हम लोग करेंगे उससे जैसे कि हमारा अनुलोम विलोम, भस्त्रिका प्राणायाम, कपालभाति, ये तीनों करना चाहिए। और सॉल्ट वाटर में गार्गल करना चाहिए। सॉल्ट वाटर इसीलिए, सॉल्ट वाटर और जीरा डालने से लंग्स हमारा क्लीन रहेगा, तो इसको भी करना चाहिए। एंड अनदर थिंग्स, न्यूट्रिशंस के साथ साथ आपका जो 10 से 15 मिनट रोज़ रोज़ाना सनलाइट, जो कि सूरज रोशनी, और जो उसमें हम लोग को बैठना चाहिए सो that उससे द्वारा विटामिन डी और बॉडी से मिलेगा। और हेल्थ एंड फिटनेस एक्टिविटीज़ भी हमेशा करना चाहिए। ब्रीदिंग और रेगुलर सूर्य नमस्कार, इसको भी is a very good for fight against any type of disease. और ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, ये बता दिया। और इसके साथ साथ clean your hands often always. आपका जो हाथ जो है, फूड हाइजीन के ऊपर भी हम बताएँगे अभी, और हाथ भी कैसे धोला जाएगा, और यूज सोप एंड वाटर, और अल्कोहल बेस्ड जो है वो हमारा जो सैनिटाइज़र ऑलवेज अल्कोहल बेस्ड होना चाहिए। वो अल्कोहल की मात्रा जो है सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट अल्कोहल मात्रा में वो ठीक उसी में हम लोग का हाथ धुलाना चाहिए। Maintain a always a self safe distance, जो कि सोशल डिस्टेंसिंग कहा जाता है, सो that uh, जो भी कॉफिंग और कुछ भी करेंगे वो स्नीजिंग, वो साइड करके हाथ मुंह में साइड करके वो देना पड़ेगा, और किसी को डायरेक्टली पड़ेगा नहीं। और सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो डेढ़ मिनिमम सिक्स फीट होना चाहिए। और उसको साथ cover your nose mouth mask वो पहन के वो कवर करना चाहिए। और always stay home when you feel unwell हमेशा घर ही स्वर्ग माना जाता है। तो उसी घर में ही रहिए और उसके साथ साथ मेडिकल अटेंशन के लिए कॉल करके ही आप उनका राय ले सकते हैं। And follow the direction of your local health authority जो लोकल हेल्थ अथॉरिटी जो बोलेगा उसको भी करना चाहिए। और हमेशा five healthy eating habits during Covid में मैं बताऊंगी कि keep up fruits and vegetable intake always minerals मिलेगा। और उसके बाद swap in healthy dried cane alternatives fresh जो प्रोड्यूस जो अवेलेबल है उससे द्वारा ही it is लेना चाहिए। हेल्दी स्नैक्स जो कि ऐसे नहीं कि पिज़्ज़ा बर्गर ये गंदा गंदा चीज़ ना खा के चूड़ा जो कि बहुत अच्छा पोहा बन सकता है। उसके साथ साथ ओट्स हमारा दलिया है, इतना अच्छा चीज़ मल्टीपर्पज़ खिचड़ी, वो चार दाल और चावल दोनों मिल, मिला के, जो कि बॉडी के लिए बहुत अच्छा और सब लोग खा सकते हैं। और सीजनल वेजिटेबल्स और फ्रूट्स लेने चाहिए। ऐसे नहीं कि आप रईस दिखाओगे, आप सभी के सामने और घर में भी बनाओगे कि ना, हम तो गोभी नहीं बनेगा तो आज खाएंगे नहीं। That is not a seasonal winter में गोभी सही है, अभी गोभी खाएंगे तो वो पुराना गोभी मिलेगा आपको। तो अभी का जो मौसम का जैसे है पपीता, कच्चा पपीता, कच्चा केला हुआ, साग हुआ, हरा सब्जी, और उसी के साथ दाल खा लिए, को, कोई भी दाल, उसके साथ वेजिटेबल्स में परवल मिल रहा है, लौकी मिल रहा है, तरोई मिल रहा है, तो भिंडी, ये सब बहुत अच्छा होती है और रेशा युक्त होती है। एल्डरली पर्सन के लिए वो बहुत अच्छा है। और always limit process food process food को पूरा वर्जित करिए, कोई भी प्रोसेस फूड को हमको खाना नहीं चाहिए। और कुकिंग और ईटिंग वो एक फन के दौरान वो करना चाहिए। और meaningful and all the family members should take part in that. ऐसे नहीं है कि कुछ खाली मदर ही कुक करेगा या आपका और कोई लोग घर में रिलेटिव्स करेंगे, वो नहीं, सभी लोग मिलमाल तो फन भी होगा। तो जनरल फूड हाइजीन के लिए मैं कुछ बताऊंगी टिप्स, जैसे आपको wash your hands thoroughly with soap and water for at least twenty seconds before preparing any food. आपको सोप और वाटर में हाथ धोना चाहिए। यूज सेपरेट चॉपिंग बोर्ड, जो काटने के लिए जो बोर्ड होती है या हाथ में भी आप काटेंगे तो वो साफ होना चाहिए। और प्रिपेयर अनकुक्ड कोई भी चीज़ नहीं गर्म पानी में या सोडियम हाइपोक्लोराइट वाटर से उसको धोना चाहिए, जो कि या ल्यूकवार्म वाटर, कोई सब्जी आया ल्यूकवार्म वाटर मीन्स उसका थोड़ा सा जो temperature that should be sixty Celsius होना चाहिए। और उसके बाद अटेम्प्ट शुड बी मेड कि, अ, तो रिसाइकिल करोगे जो फूड वेस्ट है, फूड का जो भी पैकेजिंग कोई भी चीज़ आ रहा है उसको इन ए वेरी सैनिटाइज मैनर उसको पेपर में कवर करके उसको रीयूज़ करने के लिए उसको अलग-अलग कर दीजिए तीन डिब्बा में, उसको रिसाइकिल करके फूड वेस्ट को बायो फर्टिलाइज़र भी बन सकता है आफ्टर टू मंथ्स, तो उसको भी करना करिए। डिफरेंट कलर का वो प्लास्टिक कंटेनर या टीन कंटेनर लेके डिस्पोज ऑफ जो फूड वेस्ट को अलग-अलग में डाल के उसको भी आप रिसाइकिल करके यूज़ करिए। और कोई भी क्लीन करना है यूटेंसिल प्लेट्स, उसको साफ कपड़ा, और कपड़ा भी दो-दो दिन में वो आप जो पोछा जाएगा जो कपड़ा टू टू डेज में, अभी तो हर दिन सनलाइट में डालिए, सो that हमारा जो ट्रेडिशनल में आपको याद होगा जो भी नहाते थे पहले वो लोग एवरी डे टावल फावल धूप में डालना होता था, आजकल बच्चे वो नहीं करते हैं। दैट इज़ वेरी गुड। और ये जो है, अ, जो जनरल जो टिप्स है, ये कोरोना डिजीज़ को बहुत, अ, ये में कम कर सकता है। और इसको, अ, कुछ भी डोज एंड डोंट्स में भी हम बताएंगे, जैसे वो wash your hands frequently, maintain cleanliness of the house, खाली घर का खाली भोजन में किस टाइप का क्या पाया गया नहीं, घर का भी सफाई होना बहुत ज़रूरी। और आ, उसी में पाइप आ रहा है, उसी में हमारा सीढ़ी का जो पकड़ के लाते हैं वो सब आ जाएगा, सब क्लीन करना चाहिए। ईट हेल्दी, हेल्दी में सभी टाइप का जो है mainly cereal, pulses, fruit, vegetable ही खाना चाहिए। फॉलो ए रूटीन डाइट, हमेशा रूटीन डाइट भी फॉलो करना चाहिए। स्लीपिंग साउंडली, जो कि सात से आठ घंटा मिनिमम, छः से आठ घंटा तक सोना चाहिए। और उसमें स-, उसके एक्सरसाइज, थॉरोली एक्सरसाइज भी करना, सोशल कनेक्शन जो है डिस्टेंस मेंटेन करके, और काम एक्टिविटी आपको माइंड बॉडी सोल सभी में काम करेगा। कामिंग कामिंग एक्टिविटीज़ में कूल करके रखेगा। आपका कुछ हॉबीज़ डेवलप करिए, खाली कुकिंग हम ये खाएंगे नहीं, कुछ गार्डनिंग करिए, कुछ वो प्लांट्स को ये कर रखिए, कुछ चीज़ बनाते रहिएगा, तो उसमें you will feel very happy. Be sure you all are hydrate, hydrate होना चाहिए आपका बॉडी को। And limit the intake of salt, sugar and fat intake. Fat भी जो है पूरा महीना में तेल, सरसों का तेल ही यूज़ करना चाहिए, रिफाइन बिल्कुल वर्जित है। और देसी घी भी खा सकते हैं और रिफाइन तेल भी हमारा डबल रिफाइन ही खाना चाहिए। और उसमें जो सरसों का तेल खाएंगे वो मैक्सिमम पूरा महीना में डेढ़ लीटर, क्योंकि पर person only thirty M L in a day तेल खर्चा होना चाहिए। और तीन बार कुकिंग करेंगे तो याद रखिए टेन टेन एम एल तीन बार होके ही करना चाहिए। सो जस्ट अवॉइड। सपोज आपको नहीं आ-, आता है कि, कि मैम हमारा ज़्यादा बढ़ जाता है तेल, तेल नहीं, कुछ चीज़ ऐसे है उसको दही में और नींबू रस में मैरिनेट करके भी बना सकते हैं। और नॉनस्टिक भी वो सेवन कोटेड सिक्स कोटेड वाला वो नॉनस्टिक ही यूज़ करना है, खाली टेफ्लॉन कोटेड वो अच्छा नहीं है, सिक्स कोटेड में वो अच्छा रहेगा। एंड उसी के साथ साथ आ, वो ओवर ईटिंग वो आप लोग, क्योंकि आ, हमारा स्टमक, हमारा जो पेट है एक मशीन है, उसको बार बार हम लोग रिसाइकलिंग करेंगे नहीं, तो मैक्सिमम तीन बार ही उसको ओवर ईटिंग मत करिएगा और थोड़ा कम करके ही खाना चाहिए। और इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट को बहुत यूज़ करना नहीं चाहिए। जब सैनिटाइज़र यूज़ करेंगे हाथ में, उसमें तुरंत गैस का ऑन करना नहीं चाहिए, तुरंत वो पकड़ेगा, because alcohol बहुत होता है। और उसके साथ साथ I should say कि ये हमारा एक जो बड़ा ये है बुज़ुर्ग, that is old people, तो उनको भी सेंसिटाइज करिए what is geriatric nutrition, हम लोग कैसे जेरियाट्रिक न्यूट्रिशन, हम लोग एज पर्सन के लिए उनका न्यूट्रिशन क्या होना चाहिए। उनको हमेशा, अ, फोर्ट-, फिफ्टी प्लस में बहुत सारे डिजीज़ हो जाती है, जैसे कि diabetes very common, fifty five percent को डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन होती है, उच्च रक्तचाप, उसके छोड़ के हम लोग को कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ होती है, उसमें भी आठ डिजीजेस है, उसको छोड़ के स्किन डिजीज़ आ जाती है, देखने में भी प्रॉब्लम आती है। तो उनका डाइट में विटामिन ए, डी और ई, बी कॉम्प्लेक्स, ये सब ज़्यादा मात्रा में देना चाहिए। तो कौन सा देना चाहिए? विटामिन ए में साग हम लोग ले सकते हैं, फ्रूट्स ले सकते हैं। विटामिन ए में सभी जितना हम लोग का, आ, ये वो, नट्स आ रहा है, मूंगफली, बादाम, आलमंड्स, सब वो उनको सुबह के टाइम थोड़ा सा दिया जाए। रेशा युक्त भोज्य पदार्थ देंगे, जैसे कि हमारा रहता है वो में भिंडी, भिंडी बहुत उनको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत होती है तो वो भी हम दे सकते हैं। और उनका रेस्पिरेटरी बैलेंस मेंटेन के लिए गर्म दूध, और दूध जो है रात छः बजे के बाद देना नहीं चाहिए ओल्ड एज में, क्योंकि उनको फिर गैस फॉर्मेशन होगा। तो दूध जो है हल्दी डाल के वो छः बजे तक ये वाला दे दें। भोजन भी आठ से पहले, आठ के बाद जो भोजन लेते हैं वो भोजन जहर बन जाता है। तो वो जो है आपका ये सब चीज़ें और ईट हेल्दी, हमेशा अच्छा हेल्दी फूड भी दिया जाएगा। चावल दाल हमारा जो इंडियन डाइट सबसे बेस्ट होता है हेल्दी में, क्योंकि उसमें साग भी खाएंगे और कलर कॉम्बिनेशन भी कितना अच्छा, चावल सफ़ेद, दाल पीला हो गया, और हमारा साग जो है वो हरा कलर का, कॉम्बिनेशन देखिए कितना बढ़िया। मल्टी कलर फ्रूट में सैलड आ गया, सफ़ेद में दही आ गया, तो वो एक रोटी, रोटी भी बहुत बढ़िया है, उसमें भी एनर्जी गिविंग होती है। तो ये पूरा बढ़िया डाइट माना जाता है। तो ये इसको छोड़ के जो सपोज़ लो जिनके पास पैसा नहीं, अंडर प्रिविलेज व्यक्ति, वो क्या खाएगा, that is also very important. उनके लिए हम ऐसे डाइट दे सकते हैं। रोटी खाएंगे सुबह के टाइम, कद्दू के सब्जी, वो विटामिन ए में फूल और उसमें बीटा कैरोटीन पाया जाता है। कद्दू ठीक भी है, केजी वाइज ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है। और प्याज ज़रूर है, गर्मी में खाना चाहिए। क्यूरेसिटिन के साथ साथ उनको एक एज पर्सन और सभी का एक sodium imbalancing, sodium potassium imbalancing होती है। तो ये प्याज खाने से, कच्चा प्याज, तो वो शरीर के लिए बहुत अच्छा फ़ायदा होती है। उसको छोड़ के हम लोग उनको काला चना, वो अच्छा भी होती है और खाने के बाद भी उन लोग को भी अच्छा लगेगा कि ये जो चीज़ खाए वो बहुत ही मतलब अच्छा भी, उसी में भी अच्छा ये रखता है। इसको छोड़ के भी हम लोग काला चना को और ये और भी जैसे चीज़ है जो कि हमारा मेंटेन करके हम लोग चल सकते हैं, उसको भी ये जो कि करना चाहिए। ये don't suddenly plan करना नहीं चाहिए कि कोई भी वैकेशन हम लोग जाएं, एटलीस्ट वन ईयर कोई छोटा ट्रिप बड़ा ट्रिप वैकेशन नहीं, क्योंकि घर ही सबसे सुरक्षित ये जगह है। और वॉशिंग हैंड्स हमें हमेशा करना चाहिए, सभी को सिखाना चाहिए, मास्क भी पहनना चाहिए, लेकिन जो फेस मास्क घर में रहेंगे वो लोग पहनना नहीं चाहिए क्योंकि उसका इन्फेक्शन बहुत कम। बाहर जाएंगे तो पहनेंगे, लेकिन ओवर यूज़ करेंगे जब मास्क का तो उसमें भी हमारा जो है ऑक्सीजन ब्रेन को भी ये सफोकेटेड होती है, it reduces oxygen to go inside the blood and to the brain also. तो मास्क जब जहाँ बाहर जा रही हैं उसमें पहनिए, घर के अंदर ज़रूरत नहीं है। पार्टी क्लब ये सब भी वर्जित करना चाहिए, कुछ भी बुलाना नहीं चाहिए। और कोई भी हाई रिस्क पीपल वो तो पता चल जाएगा, उनको बुखार रहता है, खांसी रहती है, सूखा खांसी, तो उन लोग के साथ भी वो विज़िट बहुत कम ये करना नहीं चाहिए। और फाइव थिंग्स जो है हमारा आरोग्य सेतु, वो भी फ़ोन में it is a must to उसमें देना चाहिए, one should have Aarogya Setu. उसमें uh, पांच दिन जो है बताया गया है कि कोविड को कैसे हम uh, करेंगे कि फाइट करेंगे। जैसे कि वो एक है कोविड फाइट का सोशल डिस्टेंसिंग, एक है कि आपका हाइजीन बहुत अच्छी तरह से होना चाहिए, एक की आपका जो है सोशल के ये के साथ साथ खान पान में भी, और ऑलवेज अर्ली सिम्टम्स कुछ भी दिखाई देगा तो डॉक्टर्स को भी आप सलाह लीजिए। और उसके साथ सोच ये जो हमारा सात बातें जो मोदी जी भी कहते हैं, प्रधानमंत्री जी हमेशा, वो बहुत अच्छी चीज़ है। आरोग्य सेतु से ही हमने वो लिया था। जो एल्डरली पॉपुलेशन को हमको ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, वो भी उनका भी उन्हीं का रख देख रेख, उन्हीं का कैसे, उन्हीं के लिए कुछ भी हम लोग हेल्प करना चाहिए, because वो एक वनरेबल ग्रुप में आ जाते हैं और उन्हीं का भी जो डिजीज़ और जो होगा वो घर में ही हम लोग को उपचार करना चाहिए और उसी के बाद हम लोग बाहर जो है उन्हीं को ले सकते हैं, लेके कि जो भी हम जब भी भी लेंगे बाहर का ये, उनको हमेशा क्लीन क्लोज, उनका मास्क ठीक से रहे। और वो न्यूट्रिशनल टिप्स में भी मैं और कुछ भी जैसे बताना चाहूँगी तो इसमें न्यूट्रिशनल फूड जो भी हम लोग देंगे उसमें विटामिन ए ई डी ये ज़रूर होना चाहिए, so that all these are fat soluble vitamin होना चाहिए। वो हमारा ज़्यादातर अब कॉड लिवर ऑयल में मिलती है, टूना, सार्डिन्स, वो तो हम लोग शाकाहारी, अभी तो मांस में मछली कुछ भी खाना नहीं है, तो वेगन डाइट में है, तो इसीलिए ये सभी जो है विटामिन वो भी ऑलिव ऑयल में मिल जाता है, तो कुकिंग में भी यूज़ कर सकते हैं। सरसों का तेल नंबर वन होती है, कितने भी आप कह जाइए, और उसको भी फाइटो न्यूट्रिएंट्स हम लोग का भी कुछ रहता है, उसी में भी फाइटो न्यूट्रिएंट्स हम लोग भी यूज़ कर सकते हैं। एनिमल जो एमिनो एसिड्स है, हमारा दस एसेंशियल एमिनो एसिड है, lysine, leucine, isoleucine, valine, histidine, threonine, tryptophan, ये सब चीज़ें लाइसिन दाल में पाया जाएगा। ये सभी को मात्रा ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए। जिंक हरा हरा मिर्ची में पाया जाता है, वो वो भी प्रयोग, सेलेरियम, आयरन, कॉपर, ये सभी भी हम लोग को लेना चाहिए। इम्यून जो है हमारा एक जो है वो रेगुलेशन भी हमारा आ, वो रेगुलराइज होना चाहिए। उसमें भी आ, जितना भी हमारा प्रोलिफिकेशन इम्यून सेल है which cause more harmful, उसको भी देखना चाहिए। और विटामिन ए की मेंटेन स्ट्रक्चर फंक्शन हमारा सभी बॉडी का मेंटेन करती है। और म्यूकोसल एपिथेलियल सेल को भी वो आ, ये रेस्पिरेटरी ट्रैक को भी अच्छा रखता है, तो ये सब भी देखना पड़ेगा। एनहांस म्यूकोसल इम्यूनिटी जो कि वो भी एक है, और उसी में भी हम लोग को रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन म्यूकोसा रहेगा तो फिर उसके लिए काढ़ा और वो जो गार्गल वो सब करना चाहिए। न्यूट्रिशन टिप्स में गुड बैलेंस डाइट लेना चाहिए। विटामिन ई, बीटा कैरोटीन जो कि प्रिकर्सर ऑफ विटामिन ए होता है वो भी मेंटेन करना चाहिए। विटामिन सी जो कि एस्कॉर्बिक एसिड, वो तो नींबू से भी मिल जाएगा, सभी खट्टी फल में भी मिल जाता है, तो खूब प्रचुर खाइए उसको। और उसके साथ B complex, B complex vitamin B one है हमारा thiamine, B two riboflavin, B three आ जाएगा नाइसिन, बी सिक्स है पायरोक्सिडिन, तो ये ऐसा करके विटामिन बी ट्वेल्व तक है। तो उसी को भी हम लोग का किसमें भोजन, व्हीट जो गेहूं में मिलेगा, गेहूं को थोड़ा अंकुरित करके, गेहूं आपका गमला में ले लीजिए, अंकुर करके जो घास बनेगा पाँच छः दिन में, वो दूब जो घास दूब को पतले से काट के पीस के पीने से वो उसी में बहुत अच्छा न्यूट्रिएंट्स होती है, पूरा बी कॉम्प्लेक्स विटामिन्स हमारा बॉडी को मिल जाता है। तो कुछ में भी और जैसे ये कभी भी खराबी आएगा नहीं। और उसको छोड़ के हमारा सुपर सीड्स जो है नट्स हम लोग खा लिए, उसमें भी विटामिन्स।
और शकरकंद वो भी बहुत अच्छा है, तो उसको भी खा सकते हैं, शकरकंद मिल गया तो। इसके साथ साथ नट्स जितने टाइप, मूंगफली, वो सब अच्छा पाया जाता है। और जो वर्कआउट करेंगे, जो बच्चे हैं घर में भी बोर हो रहे हैं, वो भी फिटनेस के प्रति बहुत ध्यान देते हैं, उनको भी हाई प्रोटीन डाइट चाहिए। तो उनको माड़ुआ की आटा, बाजरा की आटा, माड़ुआ की आटा, उसमें चिल्ला बना के खिलाइए, वो बहुत अच्छा है। और चिल्ला में थोड़ा दही डाल दीजिए, खट्टापन, तो फर्मेंटेड फूड भी बहुत अच्छा शरीर के लिए। एंड वो फर्मेंटेड फूड भी खाली इडली, डोसा, ढोकला वो सभी नहीं, सभी टाइप का जो खमीरी होगा उसमें भी पाया जाता है। तो खा खांडवी बना सकते हैं, ढोकला बना सकते हैं, ढोकला भी दाल का, चना दाल भिगाइए, उसमें पालक थोड़ा सा भी पीसिए, बहुत अच्छा रहेगा हरा हरा ढोकला। एंड उसमें डाल दीजिए हरी मिर्ची, जिंक भी मिलेगा, सिलेरियम मिलेगा। तो ये सब करके ढोकला हेल्दी जो भी फूड हम लोग को देना है, और उसमें स्टीम में ही है तो स्टीम ही खाना चाहिए। मोमोज, पिज़्ज़ा ये सब फेंकिए, बहुत गंदा चीज़ है। मैदा बिल्कुल नहीं, वो चिपक जाता है आंत में आंत में। रोटी, बासी रोटी बहुत अच्छा है, बासी रोटी रखिए, उसको कैंची लेके पतला पतला करके काट दीजिए, उसमें रोटी का नूडल्स बना के बच्चों को दीजिए। रोटी में गुड़ डाल दीजिए, वो मीठा वाला होगा छोटे बच्चों को, उसमें रोटी को, बासी रोटी को उलट पुलट करके उसी को दे सकते हैं। बहुत न्यूट्रिशन और आयरन भी मिलेगा। घर में हमेशा मोरिंगा जो सेजन पत्ता की साग बनना चाहिए, सेजन पत्ता की वो सेजन का फली भी खाना चाहिए, और उसका जो फूल होगा उसी में भी हम लोग उसी से भी भरता, उसी से उसको भी बॉईल करके स्टीम दे के थोड़ा लहसुन प्याज डाल के भरता बना के नींबू रस डाल दीजिए, बहुत अच्छा रहेगा। परवल की भरता, बैगन, ये सब जो चीज़ सुपाच्य भी है और सभी सभी लोग को मिल जाएगा। और कभी भी महंगाई में दिखाना, दिखावट में मत रहिए कि मैं ये खाती हूँ, वो मैं ये सब नहीं। और आप लोग को भी फैमिली को ध्यान देना है, और ये सभी चीज़ भी आप रहोगे अच्छा स्वस्थ रहेंगे तो हमारा आ, सभी लोग, हमारा पूरा देश सुरक्षित रहेगा। So in my conclusion I can say that when dealing with a devious disease like COVID nineteen, it is best to take a firm stand that prevention is better than always cure. Prevention के लिए मैंने आज बहुत चीज़ आपको बताया। Make sure that hygiene practices are in place, eat and stay healthy, avoid crowd places and close contact interaction.
कोई भी इसको बिल्कुल वर्जित करिए। Many countries around the world have already enforced movement restriction. So working from home, that is the best practices. So take no chances, stay at home, stay healthy. And these are the, what are the I have given dietary management to tackle and boost your immunity you should follow. Thank you so much for your, uh, that is special, and also give me so much, uh, time so that I am able to, uh, give my lecture in front of you. Thank you so much and, uh, goodbye, good luck. Thank you. Namaskar.